नमस्कार, मैं DR.P.S.SAGAR, मैं एक्यूपंक्चर और ट्रेडिशनल मेडिसिन एक्सपर्ट हूँ। ऑलमोस्ट 18 ईयर्स से मैं second life nature cure hospital Banjara Hills Hyderabad में प्रैक्टिस कर रहा हूँ। आज का अवेयरनेस टॉपिक है diabetes. सो diabetes पूरा हम बोल सकते हैं कि पूरा दुनिया में आ, इंडिया डायबिटिक का कैपिटल बन गया है। diabetes बहुत ही ख़तरनाक होते जा रहा है और उससे काफ़ी कॉम्प्लिकेशंस, काफ़ी साइड इफ़ेक्ट्स हो रहे हैं, जिसकी वजह से पेशेंट्स को हार्ट अटैक हो रहा है और डायबिटिक रेटिनोपैथी, न्यूरोपैथी, नेफ्रोपैथी और गैंग्रीन की वजह से उनका हाथ पैर भी काटना पड़ रहा है। सो काफ़ी कॉम्प्लिकेशंस हो रहा है diabetes की वजह से। आ, तो diabetes हम पहले से diabetes किस तरह आता है और क्या क्या वजह से आता है और किस तरह इसको प्रिवेंट किया जा सकता है, अगर आपको diabetes हो गया तो किस तरह उसको मैनेज करना है और आई मीन ज़िंदगी भर दवाई से ही इसका मैनेजमेंट किया जाएगा या बिना दवाई से भी उसको ठीक किया जा सकता है ट्रेडिशनल मेडिकल मेडिसिन के ज़रिए, डाइट लाइफस्टाइल के ज़रिए। ये पूरी तरह आज हम जानकारी लेंगे। diabetes एब्सोल्युटली रिवर्सिबल है, यही चीज़ हम पूरी तरह आज ये वीडियो में समझ सकेंगे। पहली बार diabetes जो है टाइप 1 टाइप 2 दो तरह के रहता है। टाइप 1 जो है डायरेक्टली इंसुलिन डिपेंडेंट हो जाते हैं, बहुत सारे छोटे बच्चों में ये आने का चांसेस है, यानी बचपन में ही आने का चांसेस है। ये एक तरह का ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है, जो उनका शरीर में इम्यूनिटी में आईक्यू में डिफेक्ट रहने की वजह से उनको आ, आ, उनका इम्यून सिस्टम ही उनका पैनक्रियास को पूरी तरह नष्ट कर देता है और नष्ट होने की वजह से उनका इंसुलिन प्रोडक्शन जो है पूरी तरह बंद हो जाता है, जिसकी वजह से बाहर से ही उनको इंसुलिन सप्लाई देना पड़ता है। तो ये एक तरह का diabetes है। आ, इस इनको ज़िंदगी भर उनको इंसुलिन डिपेंडेंट माना जाता है। तो इनको भी हम ट्रेडिशनल मेडिसिन में किस तरह ट्रीटमेंट किया जाता है वो भी हम समझेंगे लास्ट में। और diabetes टाइप 2 जो है आपको ये लेट थर्टीज़ फोर्टीज़ में यूजुअली आना शुरू हो जाता है। ये जो है एक पूरी तरह एक लाइफस्टाइल डिसीज़ है। ये कुछ भी वायरस, बैक्टीरिया या ऐसा कुछ भी चीज़ों से नहीं आता है, ये आपका जीवन शैली व्याधि बोलते हैं इसको। तो ये जो है आपके खाने पीने में और डाइट लाइफस्टाइल में पोल्यूशन और टॉक्सिन्स की वजह से आपका शरीर का जो मेटाबॉलिज्म है, यानी बॉडी में जो आई मीन गंदगी एक्सक्रीट करने का जो प्रोसेस है वो कम हो जाता है, स्लो हो जाता है, जिसकी वजह से आपका मेटाबॉलिक डिसीजेस आना शुरू हो जाता है। उसमें diabetes प्रमुख है, जिससे आपको आइदर इंसुलिन रेसिस्टेंस हो जाता है, यानी इंसुलिन बनता है मगर वो सही ढंग से बॉडी अब्जॉर्ब नहीं कर पा रहा है, सही ढंग से उसको यूटिलाइज नहीं कर पा रहा है due to lot of toxins. और एक तरह से थोड़ा बहुत इंसुलिन यानी कम भी प्रोड्यूस हो सकता है, जिससे बीटा सेल्स की कमी की वजह से, डैमेज की वजह से, कम इंसुलिन प्रोडक्शन होने की वजह से भी आपको टैबलेट से शुरू का शुरुआत करना पड़ता है। तो पहली बार हम ये समझना है कि आपका ब्लड टेस्ट में हम शुगर रीडिंग्स चेक करते हैं, आपको 140, 150 अब वो हो रहा है फास्टिंग में, तो हम थोड़ा बहुत आपका H B A one C check कर लेते हैं। H B A one C अगर सिक्स पॉइंट फाइव से अधिक है तो आपको pre-diabetes माना जाता है, और आठ से ज़्यादा है तो आप फुली डायबिटिक माना जाता है। तो ये प्री डायबिटिक स्टेज में ही हम इसको खाने पीने में चेंजेस करके बिना टैबलेट से भी हम पूरी तरह ज़िंदगी भर उसको रिवर्स कर सकते हैं। तो अर्ली स्टेज में काफ़ी आई मीन अच्छी तरह उसका उपचार हो सकता है। और अगर ऑलरेडी आप diabetes टैबलेट्स ले रहे हैं और लॉन्ग टर्म से लेने की वजह से आपको उससे काफ़ी कॉम्प्लिकेशन, साइड इफ़ेक्ट्स हो जाते हैं, जिससे और भी इंसुलिन इंसफिशिएंसी हो जाता है, तो आपको इंसुलिन लेने की संभावना भी होना शुरू हो जाता है टाइप टू में। तो इसको किस तरह रिवर्स किया जा सकता है? पहली बात, प्री डायबिटिक स्टेज में हम इसको काफ़ी तरह, काफ़ी अच्छी तरह हम इसको कर सकते हैं। पहली बार आपको कुछ डिटॉक्सिफिकेशन करने की ज़रूरत रहेगा, जैसे वीट ग्रास और एप्पल साइडर विनेगर जैसे चीज़ आप जो है निरंतर यानी रोज़ एक स्पून वार्म वाटर में सुबह सुबह नहार पेट रेगुलरली सेवन करने से आपका बॉडी में टॉक्सिक एनवायरनमेंट जो है, टॉक्सिसिटी जो है वो थोड़ा कम होता जाएगा। और आप जो खाने पीने में जो है ग्लाइसेमिक इंडेक्स के हिसाब से आप सब लोग को खाना पड़ेगा। ग्लाइसेमिक इंडेक्स माने आप शुगर पेशेंट्स जो है, डायबिटिक पेशेंट्स जो है, आप स्वीट्स नहीं खाने के लिए आपको मना करते हैं, बिकॉज उसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स हंड्रेड से हंड्रेड रहता है, हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड रहता है, यानी उससे आपको तुरंत आपका ग्लूकोज का स्तर जो है खून में बढ़ जाता है, जिसकी वजह से आपको काफ़ी कॉम्प्लिकेशंस आना शुरू हो जाता है। तो आपको इसीलिए स्वीट्स खाना मना है। तो स्वीट्स के बाद ज़्यादा ग्लूकोज, ज़्यादा ग्लाइसेमिक इंडेक्स जो खाना है वो वाइट राइस में है, और आपका जो आटा है, जो यानी रोटी खाते हैं ना, उसमें ऑलमोस्ट 84, 85 तक है, और वाइट राइस में ऑलमोस्ट 87 टू 93 तक भी आपका ग्लाइसेमिक इंडेक्स हो सकता है, जिसकी वजह से आपको ये रोटी या राइस रेगुलर सेवन करने से भी आपका शुगर लेवल्स जो है बढ़ते ही जाएगा। तो आपको चेंजेस करना है। लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स फूड्स आप गूगल में सर्च करिए, आप जो भी खाना खा रहे हैं उसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स पता करना ज़रूरी है। तो पता करके उसके हिसाब से आप लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स यानी 55 के नीचे का जो भी फूड है उसको ऑलमोस्ट ज़ीरो शुगर फूड्स माना जाता है। जैसे वाइट राइस में भी एक वैरायटी आया है, आ चुका है, उसको तेलंगाना सोना राइस बोलते हैं, जिसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स ऑलमोस्ट 51 चेंज कुछ है जिससे आपका शुगर जो है बढ़ेगा ही नहीं। और आपको ब्लैक राइस जो है उसका भी forty seven, forty two point seven तक है उसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स, यानी उसको भी आप sugar free variety of rice समझ सकते हैं। तो उसी से भी आपको ज़्यादा ग्लूकोज लेवल्स नहीं बढ़ेगा, तो आपका ग्लूकोज लेवल्स एकदम मेंटेन रहेगा। और एक चीज़ ये मिलेट्स भी है जो आप आ, आ, बदल बदल के खा सकते हैं, उसका भी ग्लाइसेमिक इंडेक्स जो है ऑलमोस्ट 60 टू 65 70 के बीच में, यानी मीडियम ग्लाइसेमिक इंडेक्स बोल सकते हैं। ये मीडियम ग्लाइसेमिक इंडेक्स जो है आपको लिमिट में खाना है। हाई ग्लाइसेमिक इंडेक्स जो 85 अबव जितने भी फूड्स है उसको आप सेवन नहीं करना है, बंद ही कर देना है। और आपको लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स खाना जो है ज़्यादा से ज़्यादा खाना है, जिससे प्री डायबिटिक पेशेंट जो है पूरी तरह diabetes प्रिवेंशन हो जाएगा और पूरी तरह उसका नॉर्मल सी मेंटेन हो जाएगा और ज़िंदगी भर उसको मेडिसिन लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप ऑलरेडी diabetes टाइप टू से जूझ रहे हैं, आप भी इसका खाने पीने में ये चेंजेस तुरंत कर लीजिए और जिससे और आप हम हमारे जैसे एक्यूपंक्चर और ट्रेडिशनल मेडिसिन या नेचुरोपैथ प्रैक्टिशनर्स को आप विजिट करिए। आपका बॉडी का जो टॉक्सिन्स है इंटेंसिवली हमको डिटॉक्सीफाई करना है। जो भी organ systems long term medicine exposure से जो भी खराबी हुआ आपके शरीर में उसको रिवर्स करना है। करते हुए आपको ये डाइट लाइफस्टाइल मेंटेन करना है, जिससे आप भी जल्द से जल्द इंसुलिन से टैबलेट में आ जाएंगे और टैबलेट से फिर नॉर्मल लाइफ में आने का चांसेस ज़्यादा है। और ये जो आप समझ सकते हैं कि लॉन्ग टर्म मेडिकेशन एक्सपोजर से ही हमको और इंसुलिन सही ढंग से यानी शुगर लेवल्स सही ढंग से नहीं मेंटेन करने की वजह से आपको हार्ट अटैक या आंखों का डैमेज हो सकता है, ग्लूकोमा हो सकता है या आपको किडनी फेलियर हो सकता है, काफ़ी सारा कंडीशंस आपको आ सकता है। ये टाइप वन में भी मैं आपको जो बोल चुका हूँ, उनका जो डैमेज हो चुका है पैनक्रियास, उनका इम्यूनिटी में जो डिफेक्ट है, वो दोनों भी हम एक्यूपंक्चर और ट्रेडिशनल मेडिसिन में अच्छी तरह उपचार है, जिससे डैमेज हुआ सो पैनक्रियास में भी रीजनरेशन हो सकता है, जिससे बीटा सेल्स फिर से रीजनरेट हो सकता है। और इम्यून सिस्टम में जो डिफेक्ट है उसको भी हम पूरी तरह ऑटो इम्यूनिटी को भी कंट्रोल करने का जो ट्रीटमेंट है हमारे ट्रीटमेंट में आ चुका है, जिससे पेशेंट जो है लॉन्ग टर्म ट्रीटमेंट से वो भी अपना ही पैनक्रियास से इंसुलिन उत्पत्ति होके वो भी diabetes को रिवर्स करने का उपचार ऑलरेडी है। diabetes एक जीवन शैली व्याधि है और आपका जीवन शैली से और ट्रेडिशनल मेडिसिन अपनाने से आपको इससे रिवर्स भी हो सकता है और उसका जो कॉम्प्लिकेशंस है पूरी तरह आप प्रिवेंट कर सकते हैं और पूरी तरह स्वस्थ रह सकते हैं। मेडिसिन लेना ज़रूरी है, इमरजेंसी में, मगर ज़िंदगी भर मेडिसिन लेते हुए आपको ये कॉम्प्लिकेशंस बढ़ाना एकदम गलत बात है। तो आप जल्द से जल्द इस तरह का उपचार लेके आप diabetes फ्री हो जाइए और diabetes फ्री नेशन बनाने का जो हमारा ये है, आशा है, आप सब इसमें जुड़ के सबको ये वीडियो शेयर करने का आपको I mean मैं रिक्वेस्ट करता हूँ। Thank you. आपका डॉक्टर सागर।